विश्व स्वास्त संगठन यानी डबलो एचो ने या आशनका जाहिद की है कि कोरोना वाइरस से जुड़ी बीमारी ऐसी हो सकती है जो कभी भी खत्म ना हो WHO ने कहा है कि हो सकता है कि कोरोना वाइरस समुदायों के बीच बना रहे जिसका भविश्य में कभी खात्माना हो विश्य स्वास्त संगिठन के हेल्थ इमर्जनसी प्रोग्राम के निदेश्यक डॉक्टर माइकल रियान ने कहा है कि जैसे HIV खत्म नहीं हो सका वैसे ही कोरोना वाइरस भी हमारे बीच बना रहे सकता है रियान ने कहा हलाकि हमने ऐसी तकनीक ढून ली है कि HIV सिग्रसिट लोग भी जादा दिनों तक स्वास्त और जिन्दा रह सकते हैं उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना वाइरस को लेकर हमें यठार्थवादी होना पड़ेगा क्योंकि हमें नहीं पता कि ये बीमारी कब खत्म होगी डॉक्टर रियान दे कहा कि अगर हम कोरोना वाइरस की कोई कारगर वैक्सिन इजाद कर लें तो डुनिया में हर आदमी को मिल सके जिन्हें इसकी जरूरत है तो संभब है कि ये बिमारी खत्म हो जाए हलाकि ये वैक्सिन कब और कैसे बनेगी इसके बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया आपको बता दें कि इससे पहले ही विश्व स्वास संगिठनी आशन का जाहिर कर चुका है कि आने वाले दिनों में कोरोना में हमारी का खात्मा नजर नहीं आता अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें